हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना चैनल technical Kaise में। दोस्तों आज की इस video में आप सीखेंगे आप अपने laptop में, पीसी में, डेस्कटॉप पे कैसे एक new file बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक new file बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ती है आपको इस video में पता चल जाएगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों एक फाइल का ज़रूरत इसलिए, एक फोल्डर का ज़रूरत इसलिए ज़रूरत पड़ता है क्योंकि अगर आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट, रिज्यूम, वीडियो, पिक्चर को आप अपने फाइल में अगर रखते हैं तो अगर आपको इन केस फ्यूचर में कभी इमीडिएटली ढूंढना पड़ता है तो उसमें आपको आसानी से उसे आप ढूंढ पाएंगे, क्योंकि फाइल बना रहेगा तो उसे ढूंढने में परेशानी नहीं होगी और वो जल्दी मिल जाएगा और आपका काम हो जाएगा। अगर फाइल नहीं रहे तो आपको ढूंढने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। इसी के लिए आप यहाँ पे एक फाइल बनाना सीखेंगे। इसके लिए आपको डेस्कटॉप पे क्लिक करना होगा, राइट क्लिक, और उसके बाद आपको चले आना है न्यू पे। न्यू पे आप जैसे ही आएंगे तो उस पर आपको एक क्लिक कर देना है। उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको फर्स्ट में फोल्डर का ऑप्शन मिल जाएगा। इसी फोल्डर पे आपको एक क्लिक करना होगा। जैसे ही एक क्लिक उस पर करेंगे तो आपको एक डेस्कटॉप पे new folder नाम से एक फाइल और new folder, new folder नाम से एक आपको आइकॉन दिखना स्टार्ट हो जाएगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे अभी देख सकते हैं। अगर आप इस फोल्डर को यही नाम रखना चाहते हैं तो आपको साइड में यहाँ पे एक क्लिक कर देना है, नहीं तो आपको एक इंटर एक बार आपको क्लिक कर देना है, प्रेस कर देना है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं इसे आप अपने अकॉर्डिंग कोई नाम रखें, जैसे कि यहाँ पे हम नाम रख देते हैं technical Kaise, तो जैसे कि यहाँ पे हम लिख दिए हैं technical Kaise नाम हो गया, और एक बार हम इंटर के बटन को प्रेस कर देंगे तो ये हो जाएगा सेव। अगर आप इसे बीच में रखेंगे, जैसे कि अभी आप देख सकते हैं डेस्कटॉप के बीच में रखा हुआ है, तो ये अच्छा नहीं लग रहा है, इसीलिए आपको यहाँ पे लेफ़्ट क्लिक दबाना है और स्लाइड करके साइड में ला ले आना है। अगर आप इसे नहीं समझ पाए तो आप मेरा पिछला video देख सकते हैं, इस बारे में हमने बहुत अच्छे से वहाँ पे बताया है। यहाँ पे video को स्क्रीन पे आप देख सकते हैं पिछला video का ये थंबनेल है और आई बटन में भी आपको यहाँ पे लिंक मिल जाएगा। और इस फाइल में आप कैसे अपने पिक्चर को, डॉक्यूमेंट को, वीडियो को कैसे रख सकते हैं। जैसे कि ये एक फाइल है और यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा अपना एक पिक है। इसको आपको करना क्या है, यहाँ पे एक सेलेक्ट करना है और यहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपने फाइल को क्लिक करके ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इमेज यहाँ आ गया। चलिए इसे देख सक देख लेते हैं कि ये सच में आया है या नहीं। जैसे कि ये आपका फाइल था, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं इमेज पड़ा हुआ है। इमेज पर डबल क्लिक करेंगे तो ये इमेज आपको ओपन हो जाएगा और ये खुल जाएगा कि ये इमेज है। उसके बाद दोस्तों चेक कर लेते हैं कोई पीडीएफ फाइल है यहाँ पे और इसे हम क्या करेंगे, यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से इस फाइल को ओपन करेंगे डबल क्लिक करके और यहाँ पे आके इसे पेस्ट कर देंगे तो ये फाइल भी यहाँ पे आ गया। उसके बाद जैसे ये वीडियो है, इस वीडियो के करेंगे क्या, कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद अपने फाइल को फिर से ओपन करेंगे डबल क्लिक करके और यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे। तो कुछ इस तरह से आप अपने ऑडियो, वीडियो, कोई किसी भी डॉक्यूमेंट को, किसी भी चीज़ को यहाँ पे आप अपने फाइल में, new file में रख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपने सीख लिया है कि फाइल कैसे बनाते हैं और उस फाइल में कोई भी डॉक्यूमेंट, पिक्चर कैसे रखा जाता है। उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों में इसे शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कोई प्रॉब्लम हुआ हो तो आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।